नमस्कार दोस्तों मैं हूं मन्मिंदर और बेरे चैनल पे आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत है हमेशा की तरह है दोस्तों देश में लड़कियों के लिए विवाह की उम्र को 18 साल से बढ़ा करके 21 साल किया जा रहा है इस प्रसाव को कैबिनेट ने मंजोरी भी दे है इसके लिए सरकार मौजूदा कानून में संशोधन करेगी देश में पहले के कानून के अनुसार अभी पुर्षों की जो नियुंतम उम्र है वो 21 और मैलाओं की 18 साल है लेकिन जो यह नया प्रसार है इसमें इसके मंजोर होने के बाद अब सरकार बालविवा निशियत का कानून स्पेशल मैरिज एक्ट और हिंदू मैरिज एक्ट में संश्वधन करेगी नीती आयूग में जया जैटली की अध्यक्ता में 2020 में बने टास्पोर्स ने इसकी सिफारिश की थी इस टास्पोर्स को मतर्च की आयूँ से संबंदित मामलों में एमेमार को कम करने पोर्शन स्थर्मी सुधार और संबंदित मुद्धों की जाज के लिए कटित किया गया था टास्पोर्स का ये भी कहना है कि पहले बच्चे का जनम देते समय महिला की बच्ची की उम्र जो है वो 21 स्वर्श होनी चाहिए और विभा में देरी का परिवार महिलाओं बच्चों और समाज के आर्थिक समाजिक और जो सेल्फ हेल्थ होती है उस पे पॉजिटिव इफेक्ट पड़ता है कि मैं आपको बता दू कि 1939 के शार्दाद इनियम में संशोदन करके 1978 में महिलाओं की शादी की उम्र 15 साल से बढ़ा करके 18 साल कर दी के थी अब चली एसी बहाने ये भी जान लेते हैं कि हिंदु विवा अधिनियम में शमा करें 1905 विशेश विवा अधिनियम 1954 और बाल विवा निशेद अधिनियम 2004 क्या कहते हैं हिंदु विवा अधिनियम 1955 की धारा पांच शादी की लिए शादी की निवनतम आयू 18 वर्ष और लड़के के लिए किसर्च की आयू निधारित करते हैं और विशेश विवा अधिनियम 1994 और बाल विवा निशेद अधिनियम motor में महिलाओं और पुरुशों के लिए विवा के लिए सेहमती की निवनतम आयू के रूम में 18 वर्ष निधारत करते हैं लेकिन भारत ने बाल विभाग को रोखने के लिए शादी की उम्र में कई बार बदलाब किये गए हैं केंद्रिये वित्मंत्री निर्मला सिता रमन ने 2021 के अपने बजट भाषन के दौरान टास्पोर्स की गठन का जिक्र करते हुए ये कहा था के 1929 के ततकाली शार्दाद अधिनिया में संशोधन करके 1978 में महिलाओं की शादी की उम्र 14 साल से बढ़ा कर 18 साल कर दी थी जैसे जैसे भारत आगे बढ़ता है महिलाओं के लिए उच्छी शिक्षा और करियर बनाने के अफसर खुल रहे हैं एमेमार को कम करने के साथ साथ पोशन स्तर में सुधार की अनिवारता है एक लड़की के मतद में परविष्ट करने की उम्र के पूरे मुद्दे को इसी सिलसले में देख जाने की ज़रुत है और ये भी बहुत ध्यान देने की बात है कि बाल विबार रोग थाम कानून की शुरुआत शारदा एक्ट से ही हुई थी इसे के तहट तै की गई शादी की उम्र को मजूदा कानून का हिस्सा बनाया गया था अजादी से पहले कई बार लड़कियों की शादी की उम्र तै की गई उम्र के अनुसार नहीं होती थी और लोगों को जादा कानून का इतना डर्वे नहीं होता था लेकिन 1927 में शिक्षाविद, नैधीश, राजनेता और समा सुधारक रायसाब भरविलाज शारदा ने बालविभा रोकने के लिए संसत में एक विधेक पेश किया जिसमें लड़कों के लिए शादी की उम्र 18 और लड़कियों के लिए 14 साल तै की शादाएक्ट के तहट बहुत कम सजा का प्राधान था, कानून तोड़ने वाले को केवल 15 दिन जेल या थोड़ा सा जुर्मान देना पड़ता था लेकिन 1929 में जब रिये कानून मना और इसमें बदलाव हुआ तो इसमें काफी सक्ति की गई और अब लड़कों के लिए शादी की नियुनतम उस समय 21 और लड़कियों के लिए 18 देगी थी, फिर बालविभा पूरी तरह से नहीं रुका, तो 2006 में इसकी जगा बालविभा रोक्ताम कानून लाया गया, इसमें दंड़का भी प्राधान किया गया, अब कानून तोड़ कि ये किस तरीके से जो सामाजिक बुराईयां हैं उसको दूर करता है, फिलाल इतना ही, आप अपना और अपने परिवार का ख्याल लगिए, मैं फिर मिलती हूँ आपके साथ किसी नए कंटेंट के साथ, तब तक के लिए जय हिन, जय भारत!